बीजेपी के का जो इनके किसानों और गरीबों के लिए बीजेपी आभी वाईदा ये था कि केंदर में बीजेपी की सरकार बनने पर केवल 100 दिनों के अंदरी विदेशों से सभी कालाधन अपने देश में वापिसला कर फिर उसमें से यहां परते गरीब परिवार के हर गरीब सदस्य को 15-20 लाख रुपे के इसाब से दिये जाएंगे यह भारत जंता पार्टी का पहला मुख्य चुनावी वाइदा था और इनका दूसरा मुख्य चुनावी वाइदा यह था कि यहां कर्ज में डूबे किसानों का करजा भी माफ कर दिया जाएगा यह इनका दूसरा मुख्य चुनावी वाइदा था जो अभी यह लोग अपने बोट की खातिर सत्ता में आने के बाद यहां 14 दिनों में किसानों का करजा माफ करने की बात कर रहे हैं अर्थात फिर से ये सो दिनों वाली दिनों की राजनिती करना इन्होंने इस चुनाम में फिर से सुरू कर दिया है लेकिन मैं आप लोगों से ये पूछना चाहती हूँ महाराज गंजिले के गरीब लोगों से और किसानों से खासकर गरीब लोगों से किसानों से ये पूछना चाहती हूं कि केंदर में बीजेपी की सरकार को बने हुए अब लगभग तीन वर्स पूरे हो चुके हैं मैं गरीब लोगों से पूछना चाहती हूं कि क्या इन तीन वर्सों में आपके इस जिले में किसी भी गरीब के खाते में एक रुपा भी केंदर की सरकार की ओर से जमा हुआ हैं मैं अपने किसान भाईयों से भी पूछना चाहती हूं क्या किसी भी एक किसान भाई का एक रुपे का भी कर्ज माफ हुआ है केंदर की सरकार की ओर से मैं समझती हूं कि नहीं हुआ है और अब इनके ये दोनों मुखे चुनावी वाइदे भी या अन्य वाइदों की तरह ही केवल हवा हवाई वे कोरे जुम्ले बाजी ही बन कर रह गए हैं जिसकी वज़े से अब लोग पूरे देश में भारते जंता पार्टी को यहां भारते जुम्ला पार्टी भी कहने लगे हैं